हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं BH W vs AS W के दरमियान में जो यहाँ पे टी ट्वेंटी मुकाबला होने वाला है। इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे और आपको बताएंगे कि BH W के टीम ने जो अभी तक इस सीरीज के मैचेस खेले हैं इसमें क्या बैटिंग ऑर्डर है इनका, प्लेयर्स का, सारे खिलाड़ियों का बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि कौन से बॉलर कंप्लीट चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए देखेंगे, कैप्टनसी के लिए इस मैच में किनको लेना सही रहेगा, वाइस कैप्टनसी के लिए किसे आप ट्राई कर सकते हैं। बस आपको क्या करना होगा दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है ताकि इस वीडियो के अंदर जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपको मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन भाइयों, अगर इस मैच का फाइनल टीम पाना चाहते हैं लाइनअप के बाद तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लेना, जो इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा। तो जल्दी से क्लिक करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले अगर इस मैच का फाइनल टीम पाना चाहते हैं तो। बाकी चलिए हम लोग मैच के बारे में बात कर लेते हैं। BH W के टीम ने अभी तक इस ग्राउंड अभी तक इस सीरीज के तेरह मैचेस खेल चुके हैं, जिसमें से आठ मैचेस वन करा है और पाँच मैचेस लॉस करते हुए आ रहे हैं। लेकिन AS W की टीम की बात करेंगे तो AS W की टीम ने तेरह मैचेस खेले, जिसमें सात मैचेस वन करा है, छः मैच लॉस करते हुए आए हैं। इससे एक चीज़ तो यहाँ पे पता चल रहा है कि यहाँ पे दोनों ही टीम मतलब बराबरी का मुकाबला देखने को मिलेगा, दोनों ही टीम काफ़ी मजबूत टीम है। बाकी चलिए बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों रेड मायने के बारे में, जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको नजर आएंगे। टीम के ओपनर बल्लेबाज है, पहले मैच में इकतालीस रन बनाया है, दूसरे मैच में उनसठ रन बनाया है और इसी प्रकार पूरे सीरीज में इन्होंने चार सौ उनसठ रन बनाया अभी तक। बहुत ही अच्छे प्लेयर है, टीम के ओपन करते हुए दिखेंगे। तो ओपनर बल्लेबाज है, इनको हम लोग अपने टीम में ट्राई करेंगे, जो बहुत अच्छे खेल रहे हैं पूरे सीरीज में, तो इनको ट्राई करेंगे। लास्ट मैच का स्कोर आप देख सकते हैं इकहत्तर रन, बड़े रन बनाए दोस्तों इन्होंने। बाकी अगर आप देखेंगे ग्रेस हैरिस के बारे में तो इन्होंने पूरे सीरीज में तीन सौ अस्सी रन बनाया हुआ है, छः विकेट भी निकाले है टीम के। यहाँ पे ओपन करेंगे, प्लस टीम के तीन ओवर तक गेंदबाजी भी करते हुए नजर आएंगे। सेंच हाफ सेंचुरी भी लगाए पूरे इस टूर्नामेंट में दोस्तों, बहुत अच्छे खिलाड़ी है, तो इनको भी अपने टीम में ट्राई करेंगे। दोनों ही स्टार्टिंग प्लेयर को अपने टीम में लेंगे दोस्तों। बाकी बॉल की बात करेंगे तो पूरे सीरीज में दो सौ चवालीस रन उन्होंने बनाई हुई है, टीम के सेकेंड राउंड पर खेलती है, बड़े पारी खेल सकती है। लास्ट मैच में इकतालीस रन इनका स्कोर था। बाकी जेस जेंसन की बात करेंगे, टीम के कैप्टन है दोस्तों, पूरे सीरीज में सौ रन बना के इक्कीस विकेट अपने नाम की है, चार ओवर तक गेंदबाजी करती है, लास्ट में तीन विकेट मिला इनको। टीम के टॉप मिडल का बैट्समैन है, प्लस यहाँ पे चार ओवर गेंदबाजी करेगी, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। स्टार्टिंग की जो चार खिलाड़ी है, चारों के चारों अपने टीम में आप ले सकते हैं। एनीबेज की बात करेंगे तो पूरे सीरीज में बयालीस रन बना के दो विकेट अपने नाम किए, तीन ओवर तक ये गेंदबाजी करते हुए दिखेगी दोस्तों। तीन ओवर बॉलर, लेकिन पूरे टूर्नामेंट में कुछ खास अभी तक इनका स्कोर रहा नहीं, इनको ड्रॉप करेंगे। बाकी नेक्स्ट खिलाड़ी जो कि चार नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं, मिडल का बैट्समैन है, पूरे सीरीज में एक सौ पैंतालीस रन स्कोर किए, इनको ड्रॉप करेंगे दोस्तों। वहीं अगर इनके बारे में बात किया जाए, फिफ्थ राउंड पे बल्लेबाजी करते हैं, पूरे सीरीज में अभी तक देखोगे तो एक सौ इकसठ रन बनाए हुए, इनको भी ड्रॉप करते हुए चलेंगे। बाकी अगर आप देखेंगे दोस्तों नडेने डिक्लर के बारे में तो पूरे सीरीज में इकतालीस रन बना के छः विकेट अपने नाम किए, तीन ओवर तक गेंदबाजी करती है और इनको हम लोग अपनी टीम में लेते हुए चलेंगे। वहीं दोस्तों अगर इनके बारे में बात करेंगे तो पूरे सीरीज में सात विकेट मिला, ये भी लगभग आपको तीन से चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिख जाएगी। और जो हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर रहे हैं पूरे इस टूर्नामेंट में, तेरह विकेट निकाले निकोला, जो कि चार ओवर तक गेंदबाजी करती है। लास्ट में जो इनको दो विकेट मिला है, पूरे सीरीज में तेरह विकेट अपने नाम किए। समझ सकते हैं अच्छे प्लेयर है, बॉलिंग आपको कंप्लीट चार ओवर तक करते हुए दिख जाएगी।
पूनम यादव की बात करेंगे तो पूरी सीरीज में पाँच रन बना के नौ विकेट अपने नाम की, ये भी चार ओवर तक गेंदबाजी करेगी। इनको ड्रॉप करेंगे, इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं रहे, तीन मैच ही खेले, तीनों मैच फ्लॉप रही है। सिपिल की बात करेंगे दोस्तों तो पूरे सीरीज में इनको बारह विकेट मिला, ये भी टीम के कंप्लीट ओवर बॉलिंग करते हैं, इनको भी अपनी टीम में ट्राई करेंगे। बाकी नॉट की बात करेंगे तो बीस रन बना के एक विकेट निकाले दोस्तों, ये भी आपको कंप्लीट यहाँ पे आ, मतलब दो ओवर तक करते हुए दिखेंगे, तो इस वजह से इनको हम लोग अपने टीम में ड्रॉप करेंगे दोस्तों। तो देखो डिटेल्स देख लो आप लोग, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं BH W के, इसमें से स्टार्टिंग चार खिलाड़ी को अपने टीम में ले सकते हो, बाकी जो यहाँ पे चार चार ओवर गेंदबाजी करेंगे इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं, जो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। बाकी ASW की टीम की तरफ से जो ओपन करते हुए नजर आएंगे डेनी वन, जो कि टीम के ओपनर बल्लेबाज है। पूरे सीरीज में अगर आप देखते हैं तो two ninety five run score करते हुए चार विकेट अपने नाम की टीम के ओपन भी करेगी, चार ओवर तक लगभग गेंदबाजी भी करेगी, तो इनको अपनी टीम में ट्राई करेंगे। बाकी मैक की बात करेंगे तो पूरे सीरीज में चार सौ छब्बीस रन स्कोर किया टीम, टीम के ओपन करते हुए देखिए बहुत ही हार्ड हिटर बल्लेबाज है दोस्तों, 89 रन लास्ट मैच में स्कोर की है, बहुत अच्छे खेलते हैं। तो स्टार्टिंग ये दो खिलाड़ियों को अपनी टीम में बिल्कुल भी मिस नहीं करना है आपको। वही नेक्स्ट खिलाड़ी की बात करते हैं दोस्तों, इन्होंने तीन सौ सैंतीस रन स्कोर किया है, टीम का फर्स्ट राउंड का बल्लेबाज है, कई मैच में ओपन भी किया है, तो इनको हम लोग अपने टीम में ट्राई करते हुए चलेंगे। स्टार्टिंग के तीन खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी अगर आप देखते हैं तहिला के बारे में जो टीम के कैप्टन है, पूरी सीरीज में दो सौ चौंसठ रन बना के छह विकेट अपने नाम किए, चार ओवर तक गेंदबाजी भी करती है, टीम के सेकंड राउंड का बल्लेबाज भी है। बाकी ब्रिगेड को यहाँ पे ड्रॉप करते हुए चलेंगे, पूरे सीरीज में सतहत्तर रन स्कोर किए, तीन नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं, इनका स्कोर उतना कुछ खास है नहीं। पेना की बात करेंगे दोस्तों, पूरे सीरीज में एक सौ चौदह रन स्कोर किए, टीम का फोर्थ राउंड का बल्लेबाज है और देखते लास्ट मैच में थोड़ा अच्छा स्कोर था, लेकिन खेलने के इनका थोड़ा कम चांसेस है। अमंडा की बात करेंगे, अमंडा जेडे वेलिंगटन के बारे में दोस्तों, तो पूरे सीरीज में इन्होंने सैंतालीस रन बना के चौदह विकेट अपने नाम किए, टीम के तीन से चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगी, इनको अपनी टीम में जरूर ट्राई कर रही है, जो जो कि टीम के काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करती है दोस्तों। टेगन की बात करेंगे तो यहाँ पे पैंतीस रन बना के चार विकेट अपने नाम किए, चार ओवर तक गेंदबाजी करते हैं, इनका स्कोर उतना कुछ खास है नहीं। बाकी शरा कोटे की बात करेंगे तो तीस रन बना के चौदह विकेट अपने नाम की, ये भी चार ओवर तक गेंदबाजी करती है, टीम के अच्छे गेंदबाज है, इनको अपने टीम में एज ए बॉलर हम लोग सेलेक्ट करेंगे। जेमा की बात करेंगे दोस्तों, इनका स्कोर उतना कुछ खास इनको ड्रॉप करेंगे। ब्रॉन की बात करेंगे, तीन तेरह विकेट इनको मिला है, तीन ओवर तक गेंदबाजी करते हैं, लास्ट में तीन दो विकेट इनको मिला है, ये बहुत अच्छे गेंदबाज है, इनको हम लोग अपने टीम में लेते हुए चलेंगे दोस्तों। बाकी मेगन की बात करेंगे तो पूरे सीरीज में दस विकेट इनको मिला, ये चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए देखिए कि इनको अपने टीम में हम लोग लेने वाले हैं, जो अच्छी गेंदबाजी करते हुए नजर आती है। तो देख सकते हैं दोस्तों ये दोनों ही टीमों का रिकॉर्ड है अभी तक इस सीरीज के, जो हमें यहाँ पे दोनों ही टीम ने खेला है दोस्तों तेरह तेरह मैचेस। बाकी यहाँ पे सारे खिलाड़ियों को देखते हुए मैंने आपके लिए एक डेमो टीम तैयार किया है, तो चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। लेकिन भाइयों अगर हमारे डेमो टीम में कोई भी चेंजेस होता है तो टेलीग्राम ग्रुप में आपको लाइनअप के बाद टॉस का अपडेट, इस मैच का प्लेइंग इलेवन, साथ ही साथ फाइनल टीम शेयर कर दिया जाएगा। तो टेलीग्राम ग्रुप को मिस ना करें, जो कि इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक डेमो टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से दोस्तों, जो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा दोस्तों। BH W के टीम की तरफ से ये टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे। मैंने पहले कहा था इनको अपने टीम में ट्राई करना है।
लेकिन बैटिंग की बात करेंगे तो तीन बैट्समैन को मैंने ट्राई कर रखा है। ASW के टीम की तरफ से बेस्ट रहेगा, टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करते हैं। देखो इस मैच में ना क्रेडिट प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आने वाला है, तो थोड़ा सा आपको सावधान रहना होगा दोस्तों। यहाँ पे के मैक को लेना तो चाहते हैं लेकिन क्रेडिट इशू की वजह से नहीं ले पा रहे हैं। जी वन को लेते, लेते हुए चलेंगे दोस्तों, जो टीम के टॉप पे खेलती है जी वाल, जो कि बहुत अच्छे खेल सकती है दोस्तों, इन दोनों को ट्राई करेंगे। क्रेडिट भी ठीक ठाक है इन दोनों का। बाकी थोड़ा सा यहाँ पे क्रेडिट प्रॉब्लम आ रहा है जो कि 8.5 में हम लोग यहाँ पे इनको ट्राई कर रहे हैं। बाकी अगर आप चाहें दोस्तों इनको ले सकते हैं, अच्छे प्लेयर है बिल्कुल और अच्छे खेल सकती है, लेकिन क्रेडिट प्रॉब्लम की वजह से नहीं ले पा रहे हैं इनको। ऑलराउंडर की बात करेंगे, तीन ऑलराउंडर को मैंने ट्राई कर रखा है BH W के टीम की तरफ से, दोनों के दोनों बेस्ट है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगी, तो इनको अपने टीम में ट्राई करते हुए चलेंगे। डी वन अच्छा ऑप्शन रहेगा आपके लिए। देखो यहाँ पे ना आपको पता होगा टी एम सी ग्रांट काफ़ी बढ़िया खिलाड़ी है और टेन है इनका क्रेडिट इस वजह से नहीं ले पा रहे हैं। देख सकते तीनों का टेन टेन है दोस्तों, इस वजह से थोड़ा सा दिक्कत कर रहा है। लेकिन याद रखना मैं फाइनल टीम में लाइनअप के बाद कोशिश करूँगा कि इनको अपने टीम में ट्राई करें। देखो लाइनअप के बाद हो सकता है कि कोई बड़े खिलाड़ी ना खेले तो उनके जगह में मैं इनको अपनी टीम में ट्राई करूं। बाकी बॉलिंग की बात करेंगे, चार बॉलर को मैंने ट्राई कर रखा है, ये चार ओवर गेंदबाजी करती है। एम शूट भी चार ओवर गेंदबाजी करेगी, सिपल भी चार ओवर गेंदबाजी करते हुए देखिए हैनकॉक भी आपके लिए टीम यहाँ पे अभी अच्छे अभी तक अच्छी खेली है और इस वजह से मैं इनको अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ। बाकी आप चाहें तो आपके लिए ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इन दोनों का भी स्टेट्स काफ़ी शानदार है पूरे इस टूर्नामेंट में। लेकिन क्रेडिट प्रॉब्लम मैं बार बार कह रहा हूँ, ये तो हालांकि लास्ट मैच में नहीं खेले दिक्कत नहीं है, ये खेलते हुए नजर आई, अच्छी बॉलिंग भी की है। बाकी कैप्टनसी के लिए जैसे मैं आपको कहा था जैसे कहा था आपके लिए कैप्टनसी के लिए जी हरीश आपके लिए बेस्ट रहने वाले और वाइस कैप्टनसी के लिए इनको अपने टीम में मैं ट्राई कर रहा हूँ। इस टीम को आपको क्या करना है दोस्तों, सेव कर लेना है। लाइनअप के बाद मैं फाइनल टीम के साथ साथ बहुत सारे अपडेट टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा इस मैच से रिलेटेड, तो आपको टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर लेना है, जो कि इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं भाइयों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।